जेल से बाहर निकलते ही पाच वर्सी बच्ची को बनाया हवस का सिकार भेजा जेल हत्या जैसे गंबेर अपरात की सजा काट कर जेल से बाहर निकलने एक विक्ती ने अपनी हैवानियत का परिचाय देती हुए एक घर में गुश कर पाच वर्सी मासूम बच्ची को अपनी हवस का सिकार बना दिया यह घटना किरनापूर थानाचेतर की इस घटना की रिपोर्ट होने के साथ ही किरनापूर पुलीस ने इसे दरिंदे विक्ती को गिरपतार कर लिया गिरपतार वेक्ती सुरेश पिता विवाजी गोदूडे 35 वर्ष को बालागाट की विद्वान अदालत में फेश कर दिया गया जहां से उसे नाई कभिरक्षा में जेल भेश दिया गया है जानकारे की मताविक वतादे की 2004 में सुरेश गोदूडे ने एक आर्मी के जवान की हत्यागर्दी दी और उसे इस अपराद में सजा सुनाई गई जो 12 साल की सजा काटने के बाद सन 2015 में बालागाट जेल से छूट कर अपने घर आया था और मदूरी कर रहा था बता जाता है कि 35 वर्षी सुरेश गोदूडे की साधी नहीं हुई है जिसके परिवार में माता पिता है और भाई भी है सुरेश गोदूडे फिलाल मदूरी कर रहा था और वन नसा का आधी है इसी घटना में पाच वर्षी मासूम बच्ची के माता पिता काम करने बाहर जाते है जिसमें मा गोद्या के अस्पताल में काम करती है तो पिता ड्रावर है और दोनों सुबह काम करने के लिए चले गए थे रात में घर लोटे तो पाच वर्षी बच्ची और उसका ग्यारा वर्सी भाई अपने नानी के साथ में घर में रहता है 28 जनवरी की सुबह बच्ची के माता पिता अपने काम पर चले गए थे और दोनों बच्चे घर पे थे उनकी नानी एक खेत में चले गए थी और 3.30 बजे के गरीब दोनों बच्चे अपने घर में टीवी देख रहे थे तब ही सुरेज गुंदुडे घर के अंदर आया और पलंक पर लेट गया और उसने इस बच्ची को भाई को 50 रुपए देकर राजसरी गुटका लाने के लिए बोल दिया तब सुरेज गुंदुडे ने उसे एक चाटा मारा और गालियां देते हुए गुटका लाने के लिए भेज दिया इस लड़के के दुकान जाने के बाद सुरेज गुनुडे ने अपनी दरेंदी की दिखाते भी इस पाच वरसी मासूम को अपनी हवास का सिकार बना लिया इस मासूम बच्ची के चिलाने और रोने की आवाज सुनकर उसका भाई दोड़ते हुआ आया तब सुरेज गुनुडे वहां से फरार हो गया जब उसके नानी खेट से घर आई तब बच्चे ने सुरेज गुनुडे द्वारा केगे कुकरत के संबद में बताया तब राती बारा बच्ची को मा और पिता घर आये तब सुरेज गुंदूडे द्वारा के गरते के संबद में बच्चे की नानी ने उन्हें बताया तब 39 जन्वरी को इस पाच वर्षी बच्ची को लेकर उसकी मा पुलीस थाना किनापूर पहुची और किनापूर पुलीस ने इस मासूम बच्चे की मा द्वारा की गए रिपोर्ट पर सुरेज गुंदूडे 35 वर्षी के विरूद आई पीसी के थारा 34, 34, 440, 523, 294 भादवी लेंगी अपरादों से बालकों का श्रंड़क्चन रधीनियम के तहद अपराद दर्ज किया है जारा जिगाओ पुलीस चौकी प्रभारी स्री राना ने इकिरप्तार कर आरोपी सुरेज गुंदूडे को 30 जनुरी को बालागाड की विद्वान अधालत में पेस कर दिया गया जहां से उसे नियाई का विरुक्चा में जेल भेस दिया गया है